हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं जीके एंड इंग्लिश के स्पेशल क्वेश्चन जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में रह चुके हैं और किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं। आपको भी class 4th में इन क्वेश्चनों के जरिए हेल्प मिल सकता है, चाहे कोई भी टेंथ लेवल का एग्जाम हो, bsf का हो, cisf का हो, class 4th का हो, कोई भी टेंथ लेवल का एग्जाम हो, आर्मी का हो, उसमें जी आपकी एग्जाम में हेल्प हो सकती है। जिस एग्जाम में भी इंग्लिश और जीके पूछा जा सकता है टेंथ लेवल का, उसके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। वीडियो में अंतिम तक बने रहना ताकि आपको कंप्लीट डिटेल मिल पाए, और फ्रेंड्स में भी अपना वीडियो शेयर करो ताकि उनको भी कंप्लीट डिटेल मिल पाए और उनकी भी एग्जाम में हेल्प हो पाए। अगर चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको Jammu Kashmir related, jkssb related, JK BOSS related, Jammu university related, J and K jobs related सारी important information time to time मिलती रहे। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। जे रहे हमारे क्वेश्चन, जीके और इंग्लिश के क्वेश्चन रहने वाले हैं। सबसे पहले मैं इंग्लिश के क्वेश्चनों की बात करूंगा। चलिए क्वेश्चनों को शुरू करते हैं। क्वेश्चन एक सीरीज वाइज चल रहे हैं, कभी एडजेक्टिव, आर्टिकल सीरीज वाइज चल रहे हैं। कल की वीडियो में मैंने एडजेक्टिव के क्वेश्चन बताए हुए थे इंग्लिश के, और आज हम आर्टिकल के क्वेश्चनों की बात करेंगे। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। आप भी अपना अंतिम में स्कोर बताना, आपका दस या बीस में से कितना रह रहा है। जो फर्स्ट क्वेश्चन है इधर पूछा हुआ है स्विच ऑन डैश लाइट, इसका जो आपका ऑप्शन ए है द बिल्कुल करेक्ट रहेगा। He is dash unlucky man, इसका जो ऑप्शन आपका बी है एन बिल्कुल करेक्ट रहने वाला है। The lion is dash king of beasts, इसका जो आपका ऑप्शन ए है बिल्कुल करेक्ट रहेगा, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट रहने वाला है। I eat an egg dash day, इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। I want to be an MP, इसका जो ऑप्शन बी है बिल्कुल करेक्ट रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। Get me dash umbrella which you bought yesterday, इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट रहने वाला है। He died without dash hair, इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन बी एन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। During meal he talks about the garden, इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन बी द और द बिल्कुल करेक्ट रहेगा। Dash youngest boy has just started going to school, इसका जो सही ऑप्शन है option B the youngest boy has going to the school. You should carry umbrella with you, इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इसके बाद हम इंग्लिश के इतने ही क्वेश्चन थे, इसके बाद क्वेश्चनों की बात करेंगे जीके के क्वेश्चन जो आपके ज्योग्राफी सेक्शन से चल रहे हैं, बिल्कुल सीरीज वाइज चल रहे हैं। पहले हमने मिसलिनियस किया था और उससे पहले कुछ हिस्ट्री के भी किए थे, अब हम बात कर रहे हैं ज्योग्राफी के क्वेश्चनों की। चलिए अब क्वेश्चन आप लगाइए। जो सबसे पहला क्वेश्चन है, which of the following dam is located on the Periyar river, वो कौन सा डैम है जो पेरियार रिवर पे लोकेटेड है। इसका जो ऑप्शन डी है इदुक्की डैम बिल्कुल करेक्ट रहने वाला है। Which major dam is located on the Betwa river, Betwa river में कौन सा जो डैम है वो लोकेटेड है। इसका जो ऑप्शन बी है ऑप्शन बी मैटिल्टा बिल्कुल करेक्ट रहेगा। Tehri dam is located on, जो तेहरी डैम है वो किस कहाँ पे लोकेटेड है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। इसका जो ऑप्शन सी है भागीरथी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। Indira Gandhi canal is located on, जो इंदिरा गांधी कैनाल है वो कहाँ पे लोकेटेड है? इसका जो ऑप्शन ए है सतलुज बिल्कुल करेक्ट रहेगा। Ukai dam is situated on dash river, Ukai dam कहाँ पे सिचुएटेड है? इसका जो आपका ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए ताप्ती बिल्कुल करेक्ट रहेगा। ठीक है, which of the following state is share the maximum number of states, वो कौन सा रिवर है जो मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टेट को शेयर करता है? इसका जो ऑप्शन डी है गोदावरी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। From which place Narmada originates, कौन सी जगह से जो नर्मदा रिवर है वो ओरिजिनेट होता है, मतलब कि निकलता है? इसका जो ऑप्शन ए है अमरकंटक बिल्कुल करेक्ट रहने वाला है। तापी रिवर फॉल इनटू, जो तापी रिवर है वो कहाँ पे फॉल करता है? इसका जो आपका ऑप्शन ए है अरेबियन सी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। Amarkantak is the source which of the following river, इनमें से जो अमरकंटक है वो किस रिवर का सोर्स है? इसका जो आपका ऑप्शन सी है, ऑप्शन सी नर्मदा बिल्कुल करेक्ट रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। Amravati is the tributary of, Amravati किसकी ट्रिब्यूटरी है? जो आपका ऑप्शन बी है नर्मदा रिवर बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन थे। अगर आपको कोई भी और अपडेट चाहिए हो, क्वेश्चन चाहिए हो, कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। इस वीडियो में बस इतना ही। कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको कंप्लीट डिटेल मिल पाए। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।